नए साल के जश्न के दौरान बैंगलूरू में लड़कियों के साथ हुई छेडचाड की घटना से एक बार फिर महिलाओं की सुरक्षा और कानून व्यवस्था पर सवाल उट गए हैं छेडचाड की घटना का वीडियो फुटेज सामने आया है एक में तो दो हुर्दंगियों ने लड़कियों के साथ इस तरीके से व्यवहार किया जिसे देखकर विश्वास ही नहीं होगा कि आप ऐसे समाज में रहते हैं तो वहीं दूसरी वीडियो में दो लड़के एक लड़की के साथ छेड़खानी करते हुए दिख रहे हैं अभिनेता आमिर खान ने लड़कियों के साथ होने वाली ऐसी छेड़ छाड़ के पीछे खराब सोच और विचार के लड़कों के साथ साथ देश के कानून और सिस्टम का हाथ बताया है आमिर खान के मुताविक देश का कमजोर सिस्टम और कानून ऐसे लड़कों को प्रोथ साहित करता है क्योंकि उन्हें ऐसे गुना से कोई डर नहीं लगता दिखिए जो बैंगलोर में हो बड़ी दुखी बात है और इससे हम सब को बड़ा दुख होता है हमको शरम लगती है कैसा हमारे देश में कभी होता है और यकीनन हमें और सरकार को हर राज्य की सरकार को इसके लिए कदम उठाने हैं और ये एक कंटिन्यूस कोशिश है मुझे लगता नहीं कि किसी का इसका कोई एक हल है और अगर हम महिलाओं की बात करें तो मेरे मन में दो-तीन जो विचार हैं जो हमने हमारे शो पर भी रखे हैं वो यही है कि जब लाइन ओर्डर बहुत सक्त हो जाएगा और जुडिशरी बहुत जल्दी काम करेगा आप देखिए अमेरिका में आप देखिए तो अगर ऐसा कोई गिल्टी आदमी को केस खतम होके उसको सदा भी मिल जाती है जब यह इसमें बदलाव आएगा तब मुझे लगता है बड़ा बदलाव आएगा आज की डेट में जो लड़कियों के साथ चेशार करते हैं गलत काम करते हैं को यह मन में है कि हमारे साथ कुछ खास होने वाला नहीं है जब हमको ऐसे एक्जाम्पिल सामने आएंगे कि विदिन टू-3 मॉंस जिस आदमी ने भी ऐसा किया है जिस विक्ती ने ऐसा किया है वो बिहाइंड बार से उसको लंपी सजा में लिया और सब्सक्राइब करेंगे तब यह परस्तिती बदलेगी मुझे लगता है लोगों में डर पैदा होगा यह मुझे लगता है बहुत इपॉर्टन चीज है और हम जहां तक लीडीज का सवाल है मुझे लगता हम जो जिस विशे पर हम काम कर रहें पानी का विशे उससे एक अलग महिलाओं को बहुत इनकी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आएगा और हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करने हमारे फिल्मों के जरीए हमारे शो के जरीए कि हम लोगों में सेंसिटिविटी बढ़ाए इन सब विशों को लेकर